नमस्कार, Newstrack के Y-Factor में आपका स्वागत है। मैं हूं Yogesh Mishra. उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में बीते दिनों पिटबुल प्रजाति के एक कुत्ते ने अपने घर की एक मालकिन को नोच नोच के खा डाला। यह सनसनीखेज खबर समूचे भारत में खूब तेजी से चली और अलग-अलग तरह की राय आई। कुत्ते को घर की मालकिन के बेटे ने पाला था, जिसका नाम ब्राउनी रखा था। उसे कुत्ते पालने का शौक था। वो खुद तो जिम ट्रेनर है। जब ब्राउनी ने उसकी मां को नोच नोच के खा डाला तो यह सवाल उठा कि क्या कुत्ते को गोली मार दी जानी चाहिए। पर हैरत इस बात की है कि जिसकी मां को कुत्ते ने खा डाला था, उसी शख्स ने कुछ दिनों बाद उस कुत्ते को वापस लिया और गोद में जिस तरह वो कुत्ते को वापस लेके चिपकाए चला आ रहा था, उसे देख के लगता ही नहीं था कि उसकी माँ को उसके पालतू कुत्ते ने मार डाला है। इसका उसे रंच मात्र दुख भी है। सवाल यह भी उठा था कि ऐसे में कुत्ते को क्या कोई सजा दी जा सकती है। कुत्ते को नगर निगम उठा ले गया था। पूरे मोहल्ले में एक डरावना माहौल बन गया था। कुत्ते को पंद्रह दिन की कस्टडी में भी रखा गया था, लेकिन कुत्ते की हत्या नहीं की गई, कुत्ते को मारा नहीं गया, कुत्ते को कोई सजा नहीं हुई। पर ऐसा नहीं कि कुत्ते को सजा होनी नहीं चाहिए थी। 1921 में अमेरिका के फ्रांसिस्को शहर में एक कुत्ते को सिर्फ इसलिए सजा हुई कि उसने कई बिल्लियों को एक साथ मार डाला था। उस कुत्ते का नाम डॉर्मी था और कुत्ते को California कोर्ट में पेश किया गया। कोर्ट ने बाकायदा उसे सजा सुनाया। इस पूरे वाकये में कितने दिलचस्प बातें हैं, किस तरह यह कोर्ट में मुकदमा चला और किस तरह कुत्ते को सजा हुई, हमारे लिए यह जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। डॉर्मी पर आरोप था कि उसने पीड़ितों को दिन के उजाले में मार डाला, बाद में उनकी हड्डियों को कुतर डाला। कहा गया कि Airedale Terrier नस्ल का डॉर्मी इस राज्य का सबसे कुख्यात बिल्ली हत्यारा था। जब डॉर्मी को अंततः ट्रैक किया गया तब उसे किसी पशुगृह में भेजने की बजाय इंसानी अदालत में पेश किया गया। डॉर्मी का मालिक ईटन मैकमिलन नाम का एक कार डीलर था। जब डॉर्मी को किसी महिला ने बिल्ली का शिकार करते हुए देखा तो एक बैठक बुलाई गई।
उस कुत्ते के मालिक को अल्टीमेटम दिया गया कि वह अपने कुत्ते को खुद मार डाले। जब मैकमिलन ने अपने पालतू जानवर को मारने से इनकार कर दिया तो उस पर दुष्कर्म का आरोप लगाया गया। 1920 के दशक में अगर किसी के पास खतरनाक या शातिर कुत्ते होते थे तो उसे दंड के रूप में भारी जुर्माना चुकाना पड़ता था या कुत्ते को सीधे मार दिया जाता था। इस केस में मैकमिलन ने जुर्माना देने से इस आधार पर इनकार कर दिया कि उन्होंने डॉर्मी के लिए एक लाइसेंस खरीदा है और इसका मतलब है कि कुत्ता कानूनी रूप से San Francisco के आसपास घूम सकता है। मैकमिलन ने तर्क दिया कि वो डॉर्मी के व्यवहार के लिए जिम्मेदार नहीं है और उसने कभी भी डॉर्मी को किसी भी बिल्ली को मारने के लिए प्रोत्साहित नहीं किया। मैकमिलन ने कुत्ते के बचाव के लिए जेम्स एफ ब्रेनन नाम के एक वकील की मदद ली। यह केस पुलिस न्यायाधीश लील टी जैक के न्यायालय कक्ष में 21 दिसंबर 1921 को शुरू हुआ। मजे की बात यह रही कि बच्चों ने डॉर्मी के बचाव के लिए चंदा करके रकम जमा की ताकि कानूनी खर्च पूरा किया जा सके। बचाव पक्ष के वकील ने डॉर्मी की पहचान के लिए अलग-अलग नस्ल के कुत्तों की बाकायदे अदालत में परेड कराई। डॉर्मी की गिरफ्तारी को चुनौती दी गई, उसके अधिकारों का उल्लेख किया गया। मामले पर विचार विमर्श के बाद 11 जूरी सदस्यों ने डॉर्मी को मुक्त करने के पक्ष में वोट दिया। सिर्फ एक जूरी सदस्य ने डॉर्मी को सजाए मौत देने की बात कही। चूंकि जूरी एकमत नहीं थे, सो अवसर का लाभ उठाते हुए जेम्स ब्रेनन ने अदालत से मामले को खारिज करने के लिए कहा। न्यायाधीश जैक इससे सहमत भी हो गए। इतना ही नहीं, उन्होंने शातिर और खतरनाक कुत्तों के लिए मौत की सजा की मांग करने वाले कानून को भी रद्द कर दिया। उन्होंने कहा कि लाइसेंस प्राप्त कुत्ते जहां चाहें वहां जा सकते हैं, पर अफसोस की बात यह है कि यह कहीं भी नहीं लिखा गया कि इस मुकदमे के बाद डॉर्मी के साथ हुआ क्या। साइकोलॉजी टुडे के एक लेख में ब्रिटिश कोलंबिया विश्वविद्यालय के प्रोफेसर स्टैनली बताते हैं कि डॉर्मी के मुकदमे ने कई अद्वितीय कानूनी मिसालें कायम की। सबसे उल्लेखनीय है, कुत्तों को अब जूरी द्वारा परीक्षण का अधिकार है। मामला यह भी बताता है कि कुत्ते गवाह बन सकते हैं, कुत्तों को मौत की सज़ा भी दी जा सकती है और उनके मौत की सज़ा को चुनौती भी दी जा सकती है। ज़रूर यह एक मजाक की तरह लगता है, लेकिन कानूनी मामलों को अक्सर पहले के फैसलों का हवाला देकर तय किया जाता है। शायद किसी दिन कोई वकील 1921 के फैसले की ओर इशारा कर सकता है। दरअसल कुत्ते या किसी अन्य जानवर पर मुकदमा आज एक अजीब हास्यास्पद बात लग सकती है, लेकिन इतिहास के पन्ने पलटें तो पाएंगे कि पहले के ज़माने में ये कोई असामान्य बात नहीं थी। मध्य युग के दौरान कानूनों को तोड़ने के लिए जानवरों को अक्सर जवाबदेह ठहराया जाता था। अगर उसने अपराध किया तो मामला अदालत में जाता ही था। यूरोप में पशु मुकदमों की भरमार रही।
कुत्ते, घोड़े, मछली, सुअर आदि अनेक तरह के जानवरों को नियमित रूप से अदालतों में घसीटा जाता था। अनेक मामलों में उन्हें मौत की सजा दी गई। 1314 में एक बैल को हत्या के लिए फांसी पर लटका दिया गया था। 1474 में कथित तौर पर एक अंडा देने के लिए एक मुर्गे को जला दिया गया था, क्योंकि किसी मुर्गे के लिए काफ़ी घृणित कार्य था। पंद्रह में फ्रांस के मर्सिले में तीन डॉल्फिन को मौत की सज़ा सुनाई गई थी। वैसे तो भेड़ और घुन अक्सर खुद को परेशानी में पाते थे, लेकिन नंबर एक अपराधी सुअर था। ऐसा शायद इसलिए क्योंकि मध्य युग में हर जगह सुअर पाए जाते थे। तेरह में तीन घातक सुअरों ने एक फ्रांसीसी किसान की हत्या कर दी। जब मामला अदालत में गया तो सभी सुअरों पर मुकदमा चलाया गया, लेकिन उनके मालिक ने ड्यूक ऑफ बरगंडी को सुअरों को क्षमा करने के लिए मना लिया। तेरह सौ छियासी में फ्रांसीसी शहर फलाइज में तो एक सुअर पर एक बच्चे को खा जाने का मुकदमा चला। अदालत में जब सुअर को पेश किया गया तो उसे इंसानों जैसी पोशाकें पहनाई गई थीं, दस्ताने, पैंट और फेस मास्क लगाए गए थे। अदालत में झटपट मुकदमा चला और सुअर को फांसी की सजा सुना दी गई। पंद्रह में एक मादा सुअर उसके बच्चे पर एक लड़की की हत्या का आरोप लगाया गया। सजा के तौर पर मादा सुअर को उसके पिछले पैरों से एक पेड़ से लटका दिया गया, जबकि उसके बच्चे को उनकी कम उम्र और मां के भ्रष्ट प्रभाव के कारण छोड़ दिया गया। इस तरह हम देखें तो जानवरों पर भी मुकदमे चलाने, जानवरों को दंडित करने की परंपरा, प्रथा कोई नई नहीं है। अगर ब्राउनी पर भी मुकदमा चलता, ब्राउनी की भी सज़ा हो जाती तो कोई नायाब बात नहीं थी। लेकिन जिस तरह उसका मालिक ब्राउनी को गोद में चिपका करके वापस उस घर में लाया जिस घर में उसकी माँ के ब्राउनी ने टुकड़े टुकड़े कर दिए थे, वह जरूर नायाब बात है। इस बार इतना ही, अगली बार फिर मिलेंगे किसी नए सवाल पर नए ढंग से बात करने के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।